हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिलाई हूँ मैंगलोर के इस्पेशल चिकन चिकन घी रोस्ट की रेसिपी तो इसको बनाने की तियारी करते हैं सबसे पहले धीमी आज पर थोड़े से सावित मसाले भूनने हैं एक टीजपून धनिया चौथाई टीजपून साबित काली मिर्च तीन चौथाई चमच जीरा आधा चमच सौफ और दस से पंदरा दाने जो आपने मैथी के डालने हैं इसमें चार लाल मिर्च भी डाली हैं लेकिन यदि आप मिर्च कम खाते हैं तो आप एक या दो मिर्च का इस्तिमाल करेगा क्यो करें और ठंडा करके इने पीस देना है पीसते समय इसमें आठ लेसन की कलियां और करीवन डेड़ इंच अध्रक का टुकड़ा भी डालना है शुरू में इसको बिना पानी डाले ही पीसना है एक वार जबी थोड़ा सा ऐसे तरह से पिस जाए उसके वाद इसमें दो का मेल होता है थोड़ी सी कश्मेरी पाउडर किकी इसे रंगत बहुत अच्छी आएगी और एक सबजी को और तीखानी करें और थोड़ा पाइन डालके पेस्ट बनाना है और पेस्ट को बाद में बाल में निकाल लेना है इसमें जो है दो टेवल स्पून दही का भी मैंने अब इन दोनों को मिलाकर आपने बहुत अच्छे से इसका एक स्मूज सा पेस्ट बना लेना है करीवन 600 ग्राम मैंने इसमें चिकन का इस्तिमाल कर रहा है जिसको मैंने बहुत अच्छे से दो कर साफ कर लिया एक वाट जब हमारे मैरी निशन का मिक्स तियार हो जाए तब आपने इसमें एक एक पीस को डालकर बहुत अच्छे से इस पीस पर मसाले को लगाना है और जब सब पीसों पर मसाला बहुत अच्छे से लग जाए तब आपने इसको ढख कर फ्रिज में 30 चालिस मिनट के लिए मैरीनेट करना है कम से कम और यदि आप ज्यादा टाइम के ल अब एक कढ़ाई में करीवन एक से दो टेवल स्पून घी जो है वो गरम किया है आप घी को अपने अकॉर्डिंग यूज करिएगा कम या ज्यादा दो मीडियम प्याज जो है उनको फाइन चॉप करके इसमें डाला है दो से तीन मिनट इसको अच्छे से चलाया आज जो है थोड़ी दिर अच्छे से भूनना है और उसके बाद मुझे चिकन की पीसिस मैरिनेशन के लिए रखे दें उनको जो है इसमें एक एक करके डालना है और जो मसाला जो था बचा हुआ दही और सावित मसालों का जो मिश्रण है वो भी इसी में एट कर देना है साथ से आठ मि ज़गे तो किर्पया ऊच्छे से भूनना है इसको बनने में थोड़ा सा समय लगता है क्यूंकि रेसीपी को धीमी आश पर पकाया जाता है समय समय पर इसको चलाना ना भूले healthy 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 одной मट भूनने के बाद आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें याद रखिएगा कि इसके ग्रेवी है यह बहुत ज्यादा पतली नहीं होती है यह थोड़ा सा गाढ़ा भीज़ा बनेगा तो पानी को ध्यान से डालिएगा अब इसको तब तक पकाना है जब तक की आ слब ढूरभ ना है करीवर 1 टी बाँबने काफे अपने से गृड बणना हो अच्छे से सब्जी में गृलने देना है इस सबजी का स्वाथ थोड़ा सा डिफरेंट होता है खटास और मिठास लिए लेकिन इस बहुत ज़्यादा डिफरेंट और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है फाइनले टच के लिए इसमें 10 से 15 करी पत्ते फ्रेश करी पत्ते अच्छे से दो के साफ करके डाले है और बस इसको अच्छे से चलाना है और ये खाने के लिए तेयार है आप इसको रोटी, चावले, लच्छा, पराठा के साथ खाएए और यदि आपको रेसिपी पसंद आती है तो कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलेगा ऐसी और इसी भी के लिए प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना भी मत भूलेगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू